Lesson number 11, exercise 1.3, question number 1 and 2। ये देखें, ये सवाल है हमारे पास, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको सॉल्व करना बहुत आसान है। ये देखें, दो फंक्शन ऐड हो रहे हैं, ये पहला फंक्शन और ये दूसरा फंक्शन। तो होगा ये, अच्छा ये लिमिट का जो नोटेशन है, एल आई एम लिख लें या एल टी लिख लें, इसमें कोई फ़र्क नहीं है, एक जैसा ही है। तो लिमिट एक्स अप्रोचिंग टू 3 है और ये टू एक्स हो गया, plus limit x approaching to 3 है और ये 4 हो गया। हमने सम रूल अप्लाई किया और इसको अलग-अलग लिख दिया, ये सम रूल है। अच्छा, ये 2 जो है ये बाहर चला जाएगा, 2 लिमिट एक्स अप्रोचिंग टू 3, इधर आ जाएगा एक्स, और ये तो ज़ाहिर सी बात है इसमें तो एक्स है ही नहीं है, तो इसके ऊपर लिमिट अप्लाई नहीं होगी, ये 4 ही रहेगा। तो ये 2 ज़ाहिर सी बात है 2 था, ये बाहर चला गया, इसमें जो है लिमिट सिर्फ एक्स के ऊपर अप्लाई होगी, तो 2, अच्छा एक्स का पुट कर दें 3 ज़रा सिंपल, तो क्या आंसर आ जाएगा, टू थ्री ज़ार है सिक्स प्लस फोर, तो जो फाइनल आंसर है वो आ गया 10। तो यही इसका आंसर है। अच्छा, इस सवाल में भी ऐसा करेंगे कि पहले लगाएंगे क्वोशेंट रूल लगाएंगे, ऊपर लिमिट अलग कर देंगे two x cube plus five x, ऊपर लिमिट इस तरह किया कि अलग हो गई, नीचे लिमिट है अलग कर देंगे। ये देखें नीचे जो है लिमिट अलग हो जाएगी, ये बिल्कुल सिंपल है। अच्छा, अब ज़ाहिर सी बात है कि जो हमारे पास सम रूल है, यहाँ लिमिट अलग ऑपरेट होगी, इधर अल-, अलग ऑपरेट हो जाएगी, यहाँ पर अलग और इधर अलग हो जाएगी। तो कर दें limit x approaching to minus two, two x cube plus limit x approaching to minus two, five x over limit x approaching to minus two, three x minus limit minus two और इधर है 2 आ गया। सिंपल ये किया कि अलग-अलग लिमिट ऑपरेट हो गई। अच्छा, अब ये होगा कि ये 2 तो बाहर चला गया, limit x approaching to minus three, minus two है, माइनस थ्री नहीं है, 2 बाहर चला गया और इधर लिमिट ऑपरेट हो गई, प्लस फाइव बाहर चला गया, और यहाँ पर लिमिट ऑपरेट हो गई। और अब ये होगा कि थ्री बाहर चला गया और इधर हमारे पास x है और ये तो इंडिपेंडेंट ऑफ लिमिट है, तो ये इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये टू ही रहेगा। अब लिमिट की वैल्यू पुट कर दें टू, और इधर आएगा minus two cube plus five minus two over three into minus two और माइनस टू। अब इसको सिंप्लीफाई कर लिया जाए तो इसका आंसर बारह ये बनता है, ये बन गया माइनस एट और टू हो जाएगा minus sixteen minus ten over minus six minus two. अच्छा, ये आ जाएगा minus twenty six over minus eight. अच्छा, टू के टेबल से कैंसलेशन कर दें इसकी, तो फोर और ये थर्टीन, ये माइनस माइनस कट गया, तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो आएगा थर्टीन ओवर फोर, ये इसका आंसर आ गया। अच्छा, इसमें यही काम करेंगे आप, लेकिन अगर डायरेक्ट पुट भी कर दी जाए लिमिट, तो फॉर एग्जांपल अगर मैं ऊपर पुट करता हूँ माइनस वन, तो क्या बनेगा देखें, minus one cube minus time of minus one over minus one plus one. तो अब देखें कि चीज़ें जो हैं वो उस तरह से नहीं है, minus one plus one minus one plus one, तो ये तो कैंसलेशन होके ऊपर ज़ीरो बन गया और नीचे भी क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है, since it is zero over zero form. बाज़ औक़ात हमारा वास्ता इस तरह होगा कुछ सवालों से कि वो जब जो ही हम डायरेक्टली लिमिट पुट करेंगे तो ज़ीरो ओवर ज़ीरो फॉर्म आ जाएगी। फिर हमने ये करना होगा कि इसको कुछ टेक्निक से चेंज करेंगे, कुछ अलजेब्राइक टेक्निक अप्लाई करेंगे, उसको चेंज करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे जो एक्सप्रेशन हमें गिवन होगा, फिर लिमिट है पुट करेंगे। तो लिमिट, अ, पुट करने के लिए उसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो अब देखें ज़रा, इसमें इस तरह करेंगे, सिंप्लीफाई कर लेते हैं, limit x approaching to minus one. अच्छा, ऊपर से x कॉमन लिया जाए अगर, तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और नीचे इसको रखा जाए x प्लस वन। अच्छा, अब क्या होगा देखें, limit x approaching to minus one, ऊपर आ जाएगा एक्स, अच्छा ये लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस वन, इसको देखें ज़रा यूं करके लिख सकता हूँ मैं x whole square minus one whole square. तो इसमें इसको अगर मैं इस तरह लिख दूँ x minus one x plus one, तो ये बात भी हो सकती है। तो मैं इसको लिखूँगा x minus one x plus one over x plus one. अब होगा ये कि ये हो, ये हो जाएगा कैंसल, ये कैंसल हो गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि limit x approaching to minus one, अच्छा ऊपर एक्स और ये रह जाएगा एक्स माइनस है वन। अब लिमिट पुट कर दें इसके अंदर, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ ये पुट कर दें इसकी वैल्यू, तो माइनस वन माइनस टू, तो इसका आंसर क्या आ गया, टू आ गया। अब इसकी लिमिट जो है फाइनाइट आ गई। ये देखें, ये चूंकि लिमिट की अगर वैल्यू पुट कर दी जाए डायरेक्टली, फॉर एग्जांपल जैसे ये है, देखिए एच की वैल्यू पुट करें ज़रा ज़ीरो उसके अंदर, तो x प्लस ज़ीरो है और माइनस रूट एक्स है ओवर एच है, तो एच की जगह हम ज़ीरो पुट कर रहे हैं, तो क्या मतलब होगा इसका फिर, ये देखें ऊपर आ जाएगा root x minus root x over zero, तो होगा ये कि ये कैंसिल हो गए, ऊपर भी ज़ीरो नीचे भी ज़ीरो, तो since it is zero over zero form, zero over zero ऐसी फॉर्म है जिससे हमने बच के रहना है, तो हमें ये चेक करना पड़ेगा कि जो एक्सप्रेशन जिसके लिए हमने लिमिट को इवेल्युएट करना है कहीं पर वो ज़ीरो ओवर ज़ीरो फॉर्म तो नहीं है। पहले ये कंफर्म करना ज़रूरी है, फिर उसको सॉल्व करेंगे। तो आपने देखा कि ये फॉर्म बन रही है ज़ीरो ओवर ज़ीरो, इसलिए इसको एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं पहले। Now limit h approaching to zero, ये है root x plus h minus root x over h, multiply करेंगे प्लस के साथ, मल्टीप्लाई भी करेंगे और डिवाइड भी कर देंगे। हम न्यूमरेटर को रैशनलाइज कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ऊपर तो बन जाएगा limit h approaching to zero, ये देखें ऊपर बन जाएगा स्क्वायर स्क्वायर, नीचे भी h root x plus h plus root x आ जाएगा। तो ऊपर फार्मूला अप्लाई कर दिया a minus b into a plus b, ये बात आप सीख चुके हैं छोटी क्लासेस में। लिमिट, अच्छा अब होगा ये कि ये जो स्क्वायर है रूट कैंसिल कर देगा और इधर रह जाएगा x plus h minus x over h, और यहाँ root x plus h plus root x आ जाएगा। अच्छा, सिचुएशन ये है कि ये कैंसिल हो जाएगा इसके साथ, limit h approaching to zero h over h x plus h, तो अब फिर ये कैंसलेशन होगी, तो अब पुट कर दें, लिमिट की वैल्यू पुट कर दें। चलो एक स्टेप एक्स्ट्रा कर लेते हैं, कोई इशू नहीं है। अच्छा, अब लिमिट की वैल्यू पुट कर देते हैं, जहां जहां एच है वहां वहां जीरो पुट कर दें, तो ये आ जाएगा one over root x root x, one over two root x, इसका आंसर आ गया। अब ये जीरो ओवर जीरो फॉर्म नहीं है बल्कि एक डेफिनेट है, आंसर आ गया। अच्छा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, question number two part number nine. तो इसके लिए तरीका होगा, अगर चेक किया जाए इसको तो ए पुट कर दें, a power n minus a power n, a power m minus a power m, तो देख लें आपके कैंसिल हो गए, ऊपर बन गया ज़ीरो, नीचे भी क्या बन गया, ज़ीरो बन गया, तो ये ज़ीरो ओवर ज़ीरो फॉर्म तो बन रही है। इसलिए इसके साथ कुछ और तरीका करना पड़ेगा। अच्छा, एक फार्मूला मैंने आपको बताया था, कि अगर लिखा हो लिमिट x अप्रोच कर रहा हो ए को और यहाँ पर हो x power n minus a power n और नीचे हो x माइनस ए, तो ये होता है n a n minus one. ये पहली बात है। अच्छा, अगर इसी फार्मूले को इस तरह लिखा जाए x power m minus a power m over x minus a, तो ये बनेगा m a m minus one बन जाएगा। अब आप देख रहे हैं कि अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को डिवाइड कर दूं x माइनस ए के साथ, तो इस क्वेश्चन को हम इस फार्मूले वाली फॉर्म में ला सकते हैं। तो कर लेते हैं इसको। देखिए ये है बार और इधर है limit x approaching to a। अच्छा, ऊपर मैंने ये किया कि x पावर n था माइनस ए पावर n था, उसको भी डिवाइड कर दिया x माइनस ए के साथ। नीचे था x power m minus a power m, उसको भी डिवाइड कर दिया x माइनस है ए के साथ। सिंपली सिर्फ डिवाइड किया है ऊपर नीचे। तो बार तो ये है, ऊपर बनेगा limit x approaching to a x power n minus a power n over x minus a, और नीचे क्या बनेगा limit x approaching to a x power m minus a power m over x minus a। अब देखें ऊपर भी फार्मूला बन गया, नीचे भी फार्मूला बन गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ऊपर वाले का आंसर आ जाएगा n a n minus one, नीचे वाले का आ जाएगा m a m minus one. थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं इसको, तो ये आ जाएगा n over m a power n minus one, ये ऊपर ले जाएं माइनस एम और प्लस वन हो जाएगा, पावर ऐड हो जाएंगे तो कैंसलेशन कर दें, ये कैंसिल हो जाएगा और बहरहाल इसका जो आंसर है वो आ जाएगा n over m a power n minus m। ये इसका फाइनल आंसर है। तो इस लेसन में हमने बड़ी तफसील के साथ कुछ क्वेश्चंस को, अ, सॉल्व किया, उनकी लिमिट्स को इवेल्युएट किया, हमने हर जगह पे थ्योरम्स और फार्मूले अप्लाई किए। Thank you.